हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। मैथ्स की आज की क्लास में हम L.C.M. और H.C.F. पढ़ेंगे, जिसको हिंदी में ल.स. और म.स. बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका, इससे एक क्वेश्चन जरूर आता है एग्जाम में, वो भी लघु उत्तरीय में। ठीक है, तो ल.स. क्या होता है? ल.स. को हिंदी में लघुत्तम समापवर्त्य बोलते हैं। इंग्लिश होती है इसकी लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। मल्टीपल और फैक्टर लास्ट क्लास में देखे थे अच्छे से, वही है यहाँ पर। तो ल.स. क्या है? वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी गई सभी संख्याओं का पूर्णतः भाग चला जाए या फिर दी गई सभी संख्याओं से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। ठीक है, इस से शब्द को ध्यान रखिएगा। तो जैसे मान लीजिए हमने संख्या ले ली चार, छः और आठ, तो इनका ल.स. जो होगा ना निकल के आएगा वो इन सभी संख्याओं से पूरा पूरा कटेगा, यानी कि जो संख्या निकल के आएगी वो चार से भी कटेगी, छः से भी कटेगी और आठ से भी कटेगी। ठीक है, इनका ल.स. निकलता है चौबीस। ठीक है, कैसे निकलेगा अभी इसको देखेंगे, इसकी विधियां जो होती हैं उसमें। तो जो चौबीस है ना, आप चेक कर लीजिए, चार से भी कट रहा है, छः से भी कट रहा है और आठ से भी कट रहा है। ठीक है, छोटी से छोटी का मतलब ये हुआ कि यानी कि इससे छोटी आपको कोई संख्या नहीं मिलेगी जो इन तीनों से कटने वाली हो। ठीक है, बड़ी से बड़ी तो मिल जाएगी पर छोटी से छोटी कोई नहीं मिलेगी। तो इसलिए ल.स. जो होता है ना, वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई संख्याओं से पूरी पूरी कटेगी। ठीक है, यानी कि चार, छः, आठ से पूरी पूरी कट जाएगी। म.स. इसका उल्टा होता है। म.स. क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, फैक्टर। ठीक है, तो वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूरा पूरा विभाजित करेगी। जैसे हम चार, छः और आठ को ही ले लेते हैं, इनका जो म.स. निकल के आएगा ना, वो म.स. चार को भी विभाजित करेगा, छः को भी विभाजित करेगा और आठ को भी विभाजित करेगा। इनका म.स. होता है दो। ठीक है, तो जो इनका म.स. है ना, ये दो देख लीजिए आप, चार को भी विभाजित कर रहा है ना, दो दूनी चार, छः को भी कर रहा है, दो तिया छः और आठ को भी कर रहा है। ठीक है, तो म.स. क्या है? वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूरा पूरा विभाजित करती है। ठीक है, अगर हम अभाज्य संख्याओं की बात करें, अगर मैंने आपको अभाज्य संख्या दे दी, जैसे मान लीजिए ग्यारह, तेरह, पंद्रह, इनका म.स. क्या होगा? तो ये जो संख्याएं हैं ना आपकी, ये किसी से भी नहीं कटेंगी क्योंकि अभाज्य है, ये सिर्फ एक नंबर से कटती हैं, एक ऐसा जो नंबर है उससे कटेंगी, वो है आपका एक ही संख्या है। ठीक है, तो एक से ग्यारह भी कटेगी, तेरह भी कटेगी, पंद्रह भी कटेगी। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि अभाज्य संख्याओं का म.स. सदैव एक होता है। ठीक है, सदैव एक ही निकल के आएगा। अब इनको निकालने की विधियाँ देखते हैं। इन ल.स. और म.स. को निकालने की दो विधियाँ होती हैं, एक होती है आपकी गुणनखंड विधि और दूसरी होती है भाग विधि। ठीक है, गुणनखंड निकालना अगर आपको आता होगा तो गुणनखंड विधि से हो जाएगा और भाग विधि अभी चलिए देख लेते हैं इसको।
चार छः आठ को ही ले लेते हैं, उन्हीं का लासा और मासा निकालेंगे। सबसे पहले हम गुणनखंड विधि से निकालेंगे। तो चार छः और आठ के सबसे पहले तो फैक्टर कर लीजिए। चार का फैक्टर करेंगे, अगर ये तो छोटे छोटे हैं, ये तो ऐसे ही कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे करके निकालिए। सबसे पहले अभाज्य संख्या से देंगे, सबसे छोटी अभाज्य संख्या से तो दो से भाग देंगे, दो दूनी चार, दो बार जाएगा, फिर दो से देंगे, दो एकम दो, एक आ जाएगा, वहीं पे रुक जाएंगे। तो कितने मतलब कितनी बार भाग गया, एक दो, ये एक फैक्टर मिल गया और एक दो ये मिल गया, तो चार के फैक्टर क्या हो गए, दो गुणा दो। ठीक है, अगर हम छः की बात करें तो छः का क्या दो से देंगे, दो तिया छः, ठीक है, फिर तीन से देंगे, तीन एकम तीन, तो क्या दो छः का फैक्टर क्या मिला, दो गुणा तीन। अगर आठ का फैक्टर निकालें हम तो आठ का क्या निकलेगा, दो का देंगे, दो चौके आठ, ठीक है, फिर दो का देंगे, दो दूनी चार, फिर दो एकम दो, तो क्या कितने फैक्टर मिल गए आठ के, दो गुणा दो गुणा दो। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब L.C.M. निकालने के लिए क्या करते हैं उसको देखिए। L.C.M. में हम क्या करते हैं, जो भी कॉमन मिल रहा है उसको हम ले लेंगे। कॉमन क्या मिला, दो मिल गया ना कॉमन, उसके बाद कुछ कॉमन मिल रहा है, हाँ एक दो इसमें है और एक दो इसमें है, ठीक है, तो इसको एक ही बार लिखेंगे, लिख लिया। इसके बाद जो भी बच रहा है सबको लिख देना है, ठीक है, जो कॉमन मिल रहा है उसे एक ही बार लिखना है, उस जो नहीं मिल रहा है उसको तो लिखना है ही, सब कुछ ले लेते हैं L.C.M. में। तो एक दो ये बचा था और एक तीन ये बचा था, तो दो गुणा तीन, ठीक है। अब इनका मल्टीप्लाई करिए, दो दूनी चार, दूनी आठ, दिया चौबीस, निकल आया L.C.M. चौबीस, और इसका L.C.M. चौबीस ही बताया था मैंने भी, ठीक है। अब इसका H.C.F. देखते हैं, H.C.F. क्या निकलेगा। तो H.C.F. देखिए, H.C.F. की खासियत होती है गुणनखंड विधि में कि जो भी आपका कॉमन मिल रहा है, तीनों में जो कॉमन होगा, चार में, छः में और आठ में, तीनों में जो कॉमन संख्या होगी ना वही इसका H.C.F. हो जाएगा। तो कॉमन बस दो ही मिल रहा है, तीनों में बस एक ही दो तो कॉमन है, तो बस ये दो आपका H.C.F. हो जाएगा, ठीक है। तो L.C.M. भी निकल आया और H.C.F. भी निकल आया। छोटी छोटी संख्याओं का H.C.F. तो गुणनखंड विधि से निकालना आसान रहता है, पर बड़ी संख्याएं अगर मैं आपको दे दूं ना, 500 और 600 का H.C.F. या 519, 627 का, तो वहाँ पर भाग विधि ज़्यादा सही रहती है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं और क्वेश्चन के साथ ही मैं आपको भाग विधि से निकालना समझाती जाऊंगी, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा बारह, पंद्रह और अठारह का लासा निकालिए, ठीक है। इसका मासा भी निकाल लीजिए आप अपने उसके लिए। तो बारह, पंद्रह, अठारह का लासा कैसे निकलेगा, माँ अभी गुणनखंड विधि से तो देख लिया, भाग विधि से देखते हैं। तो उसमें क्या करना है, कैसे लाइन करके यहाँ पे बारह, पंद्रह और अठारह लिख लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले किससे, अब सबसे छोटी अभाज्य संख्या से भाग देंगे, यानी कि दो से देंगे। तो दो से देखिए, दो छिंग बारह, पंद्रह तो कटेगा नहीं तो पंद्रह को वैसा का वैसे ही रहने दीजिए, और अठारह कितनी बार जाएगा, नौ बार, ठीक है। फिर दो से चला जाएगा, दो तिया छः, ठीक है, पंद्रह भी नहीं कटना और नौ भी नहीं कटेगा। फिर किससे देना है, तीन से देना है, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, तीन तिरका नौ, फिर तीन से चला जाएगा एक बार, पाँच नहीं कटेगा, पाँच वैसे ही, फिर एक बार। अब किससे चला जाएगा, पाँच से, पाँच एकम पाँच, सॉरी एक तो वैसा का वैसे ही है, पाँच एकम पाँच और फिर एक, ठीक है। तो क्या निकल के आए, जो भी निकल के आएगा आपका, इन सब का कर देना है आपको मल्टीप्लाई, ठीक है, और यही आपका क्या हो जाएगा, L.C.M., ठीक है। तो करिए, दो दूनी चार, तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस और पाँच, छत्तीस का पाँच में मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। तो पाँच छिक्का तीस, कैरी थ्री आ जाएगी आपकी, और पाँच तिया पंद्रह और तीन अठारह, ठीक है। तो आपका वन एट्टी जो है वो निकल के आ जाएगा L.C.M., ठीक है। ये आपकी भाग विधि से लासा हो गया, गुणनखंड से वैसे ही जैसे एक एक करके फैक्टर बताए थे आपको वैसे कैसे, बारह का देख लीजिए, गुणनखंड कर लीजिए, तो गुणनखंड वैसे ही करने पड़ेंगे हमें। दो छिंग बारह, दो तिया छः, तीन एकम तीन, ठीक है। तो क्या गुणन वो निकल के आए, दो गुणा दो गुणा तीन। पंद्रह का निकालिए तो पंद्रह का इजी है, निकल आएगा। पहले पंद्रह में किसका देंगे, तीन, सॉरी हाँ तीन का देंगे, दो से तो कटेगा नहीं, तो तीन पंचे पंद्रह, फिर पाँच का देंगे तो पाँच एकम पाँच, क्या निकल के आए, तीन गुणा पाँच। अब अठारह का देख लीजिए, अठारह का देना है तो सेम वैसे ही करना है आपका, अठारह का दो निम अठारह पहले जाएगा, ठीक है, फिर तीन का जाएगा, तीन तिरका नौ, फिर से तीन एकम तीन, ठीक है। तो क्या निकल के आएगा, दो गुणा तीन गुणा तीन, ठीक है। अब इसका जब भी वो L.C.M. लिखेंगे तो जो भी कॉमन है उसको तो एक ही बार लिखना है। कॉमन क्या है, दो कॉमन मिल रहा है किसमें, इन दो में, ठीक है। तो दो को हमने लिख लिया एक बार। नेक्स्ट दो कॉमन नहीं है तो उसको भी लेना पड़ेगा, L.C.M. में तो लेना पड़ेगा। फिर तीन देखिए, तीन क्या कॉमन मिल रहा है, हाँ तीन मिल रहा है कॉमन, तीनों में है तो तीन को भी लिख लिया हमने, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ये तीन बचा और फिर क्या पाँच बचा। अब इन तीनों का गुणा कर लीजिए, दो दूनी चार, तिया बारह, तिया छत्तीस और पंजे एक सौ अस्सी। समझ गए, ऐसे निकल आएगा आपका, ठीक है। और अगर इनका यहीं पे H.C.F. देखना है आपको, ठीक है, तो H.C.F. देख लीजिए, ये छोटी संख्या है तो इनका गुणनखंड से H.C.F. बहुत इजी है। देखिए तीन आपका इसमें भी है, तीन आपका इसमें भी है और तीन आपका इसमें भी है, ठीक है, यानी बारह में भी है, पंद्रह में भी है, अठारह में भी है। तो यहाँ से आप समझ ही गए कि जो तीनों में कॉमन निकल रहा होगा वो आपका H.C.F. कहलाएगा, ठीक है। जो तीनों में कॉमन वाली संख्या होगी वही होगी H.C.F. तो H.C.F. इसका क्या निकल आएगा, तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन, सत्तर और चौरासी का लासा निकालिए। तो कोई दिक्कत नहीं, छप्पन, सत्तर और चौरासी को लिख लेते हैं और लासा इसका भाग विधि से निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले दो का भाग दीजिए छप्पन में, तो कितनी बार, दो दूनी चार और दो अट्ठे सोलह, ठीक है, अट्ठाईस बार चला जाएगा। फिर सत्तर में दीजिए, दो तिया छः, दो पंजे दस, पैंतीस बार जाएगा। चौरासी में दीजिए, दो चौके आठ, दो दूनी चार, ठीक है। उम्मीद कर रही हूँ आपको भाग देने में परेशानी नहीं हो रही होगी। फिर किससे, दो से कट रहे हैं ना, ये दो से विभाज्यता का नियम पढ़ा था, इकाई का अंक दो से विभाजित होना चाहिए। देखिए आठ भी कट जाएगा और दो भी, ठीक है, तो दो से देते हैं भाग, दो एकम दो, दो चौके आठ, ठीक है। पैंतीस नहीं कटेगा, पैंतीस को वैसे ही रहने दीजिए, बयालीस कट जाएगा, दो दूनी चार, दो एकम दो, ठीक है। अब इनमें से कोई संख्या दो से कट रही है तो दो को लीजिए, वरना फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ चौदह कट रही है तो चौदह को काट दीजिए, दो सत्ते चौदह, ठीक है। पैंतीस वैसे ही रहेगा और इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। अगर आप चाहें तो सात से भी दे सकते हैं भाग और तीन से भी दे सकते हैं, तो सबसे क्रम से ही चलते हैं छोटे से, ठीक है। तीन से दे दीजिए, तीन से सात तो नहीं कटेगा, पैंतीस कटेगा क्या, पाँच तीन आठ ही अंकों का योग अगर मैं तीन से विभाजित हो रहा है तो तो विभाजित होगी, नहीं तो नहीं होगी। पाँच और तीन आठ यानी कि नहीं हो सकती है, तो ठीक है, इसको वैसे ही रहने देते हैं। और तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। अब पाँच से कट जाएगा क्योंकि इकाई का अंक पाँच से विभाजित हो रहा है, तो सात पैंतीस सात सॉरी पाँच सत्ते पैंतीस और सात, ठीक है। तो बस सात एकम सात कॉमा सा एक और फिर एक, ठीक है। तो ये जो भी आपका निकल के आए हैं ना, इनका हम क्या कर देंगे आपस में मल्टीप्लाई, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं, दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात, ठीक है। ये पाँच है और गुणा सात, तो करिए मल्टीप्लाई इसका, दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस, चौबीस पंजे होते हैं एक सौ बीस, फिर इसका गुणा करेंगे सात में तो बारह सत्ते चौरासी और एक ये जीरो, यानी कि आठ सौ चालीस आपका लासा निकल आएगा, ठीक है। I hope लासा को आप समझ गए होंगे। तो चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, 96 और 72 का लासा निकाल के आप कमेंट में इसका आंसर टाइप करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह और बयालीस का मासा निकालिए। तो गुणनखंड विधि से मासा देख ही लिया है, जो भी कॉमन निकल के आती है संख्या वही मासा होती है, ठीक है। जो भी अगर इसका गुणनखंड से निकालेंगे तो इसके गुणनखंड कीजिए और इसके कीजिए, जो भी आपको कॉमन मिलेगा दोनों में वही आपका मासा हो जाएगी, ठीक है। तो अभी हम इसका भाग विधि से निकालना देखते हैं। भाग विधि में क्या करना है, जो भी सबसे बड़ी संख्या दी गई होगी उसमें सबसे छोटी संख्या का भाग देते हैं, ठीक है, तो अठारह का देंगे, अठारह दूनी छत्तीस चला जाएगा दो बार, ठीक है, बारह में से छः गए छः और यहाँ तीन में से तीन जाएंगे जीरो। अब जो भी आपका शेषफल निकल आता है, इस शेषफल से जो आपका भाजक होता है पहले वाला, उसमें भाग देते हैं, ठीक है, उसको लिख के उसमें भाग दीजिए। तो छः तीन अठारह, पूरा पूरा कट रहा है ना, शेष कुछ बचेगा नहीं बचेगा, ठीक है। तो जो भी जिससे पूरा पूरा कट गया यही संख्या आपकी मासा हो जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि इससे नहीं कटता है, या मतलब वो अभी आपको आगे समझा दूंगी किसी एग्जाम्पल में, ठीक है। तो जो भी आपकी जो मासा निकल के आए इससे क्रॉस चेक कर लीजिए कि जो भी संख्या दी गई थी पूरी पूरी विभाजित हो रही है या नहीं। तो छः से देखिए अठारह भी कट रही है, छः तीन अठारह, और छः से देखिए बयालीस भी कट रही है, छः सत्ते बयालीस, ठीक है। अगर इसको गुणनखंड से भी समझना है तो समझ लीजिए, अठारह के गुणनखंड कर लीजिए सबसे पहले, दो निम अठारह, तीन तिरका नौ, फिर तीन एकम तीन, तो अठारह के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, दो गुणा तीन गुणा तीन। जब संख्याएं छोटी होती हैं ना तो गुणनखंड विधि से मासा इजी लगता है, लेकिन अगर बड़ी संख्याएं दी हैं तो वहाँ पर टाइम निकलेगा गुणनखंड निकालने में, तो फिर वहाँ पर दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए बयालीस के देख लीजिए क्या निकलेंगे, दो दूनी चार, दो एकम दो, फिर तीन से कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस, सात एकम सात, ठीक है। तो बयालीस के गुणनखंड क्या निकले, दो गुणा तीन गुणा सात, ठीक है। अब जो भी इन दोनों में कॉमन होगा वही मासा होगा, ठीक है। तो जो इसका मासा निकलेगा, कॉमन क्या क्या मिल रहा है, सबसे पहले तो दो कॉमन मिल रहा है, ठीक है, फिर कुछ और कॉमन मिल रहा है, हाँ तीन और कॉमन मिल रहा है, तो ये तीन ले लीजिए, ठीक है। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, दो गुणा तीन, दो तीन छः, ठीक है, तो ये छः आपका मासा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह, उनतालीस और दो सौ तिहत्तर का मासा, ठीक है। अब यहाँ पर गुणनखंड से टाइम लगेगा इसलिए भाग विधि से ही निकालेंगे। और ये वाला क्वेश्चन आपका डी एल एड के एग्जाम में आया हुआ है तो वही मैंने लिया है। तो चलिए देखते हैं सबसे बड़ी संख्या क्या है, दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो सबसे बड़ी संख्या लिख लीजिए, सबसे छोटी क्या है, तेरह, तो तेरह से देंगे दो सौ तिहत्तर में भाग, ठीक है। तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है। सात में से छः गया एक और तीन का फिर नीचे ले लेंगे, तेरह एकम तेरह, पूरी पूरी कट गई है तो यहीं पे कट गई, ठीक है। यानी कि तेरह से कट गई, तो अब तेरह से क्या करना हमें, जो उनतालीस है ना उसको चेक कर लीजिए, क्या उनतालीस तेरह से कट रहा है। अगर उनतालीस तेरह से विभाजित हो रहा है पूरा पूरा तो फिर तेरह ही आपका मासा हो जाएगा। तो चलिए देखिए तेरह से देखिए उनतालीस हो रहा है क्या विभाजित, हाँ तेरह तिया उनतालीस होता है, तो तेरह तिया उनतालीस पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो आपका संख्या क्या तेरह ही आपकी क्या हो जाएगी मासा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका तेरह।
ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नब्बे, एक सौ आठ और एक सौ छब्बीस का मासा निकालना है। तो इसमें भी सेम वही करना है। सबसे बड़ी संख्या क्या है, एक सौ छब्बीस, तो उसमें सबसे छोटी संख्या से भाग देंगे। तो लिख लीजिए एक सौ छब्बीस में किसका भाग देंगे, नब्बे का। ठीक है, नब्बे एकम नब्बे एक ही बार जाएगा, दो बार करेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, जा नहीं सकता, तो एक ही बार देंगे नब्बे हो जाएगा। माइनस करेंगे तो छः का छः आ जाएगा और बारह में से नौ जाएंगे तीन आ जाएगा। अब इस छत्तीस जो निकल के आया है शेष फल, इस शेष फल से हम फिर जो भाजक था हमारा नब्बे, इसमें भाग देंगे। ठीक है, नब्बे अब हमारा भाज्य बन जाएगा, भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, छत्तीस एकम छत्तीस, दो बार चला जाएगा। ठीक है, बहत्तर, छत्तीस दूनी बहत्तर होते हैं। ठीक है, दो बार चला जाएगा। कैसे, अगर आपको दिक्कत होती है भाग देने में तो कई क्या करना है आपको, पीछे से एक अंक छुपा लीजिए। जैसे हमने जीरो छुपा लिया तो यहाँ हमें तीन का भी एक अंक छत्तीस का पीछे से छुपाना होगा छः। और अब हम क्या करेंगे, तीन का पहाड़ा इतनी बार पड़ेगी नौ तक पहुँच जाए हमारा, तो तीन तिरका नौ। तो हम क्या करेंगे कि अब छत्तीस में तीन का मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, अगर ठीक बैठ रहा है तो, तो तीन बार जाएगा, अगर ज़्यादा हो रहा है तो आप एक कम करके आ जाइए दो बार। ठीक है, इस तरीके से भाग देते हैं जब बड़ी संख्याएं होती हैं वहाँ पे। तो अब यहाँ पे क्या है, बहत्तर आ गया, बहत्तर को माइनस करिए नब्बे से, तो दस में से दो जाएंगे आठ हो जाएगा, और यहाँ पर आठ में से ए, सात जाएगा एक बचेगा। ठीक है, तो अठारह। अब जो शेषफल बचा है इस शेषफल से जो यहाँ पर दिया था भाजक उसमें भाग देंगे, तो छत्तीस यहाँ लिख लेंगे और अठारह दूनी छत्तीस पता ही है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो निकल के आया वो क्या हो गया, अठारह निकल के आया। ठीक है, अब इस अठारह से आप देख लीजिए, ये अठारह जो है नब्बे और एक सौ छब्बीस का तो मासा हो गया, क्या ये तीसरी वाली संख्या को पूरा पूरा काट रहा है? अगर पूरा पूरा विभाजित कर रहा है तो फिर अठारह इन तीनों का मासा हो जाएगा। तो देख लीजिए अठारह से अब एक सौ आठ में भाग दे के देखिए, तो अठारह एकम अठारह ऐसे करके छः बार आपका भाग चला जाएगा, अठारह छक्के एक सौ आठ, ठीक है, जीरो। तो आपका जो मासा इसका निकल के आएगा इस क्वेश्चन का, तो वो आपका मासा हो जाएगा अठारह। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा अठारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है भिन्न का लासा और भिन्न का मासा। तो भिन्न का लासा और मासा निकालने के लिए ये बात ध्यान रखिए कि अगर हमें भिन्न का लासा पूछा जाता है तो हम जो भी भिन्न दी जाती है उसके अंशों का लासा निकालते हैं और हर का निकालते हैं मासा। अगर हमसे मासा पूछा जाता है भिन्न का तो हम क्या करेंगे, अंश का मासा निकालेंगे और हर का निकालेंगे लासा। ठीक है, हर में जो भी संख्याएं दी जाएंगी उनका लासा निकलेगा और अंश का निकलेगा मासा। ठीक है, और लासा और मासा निकालना अभी हमने सीख ही लिया है कैसे निकालते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस भिन्न का लासा निकाल, सॉरी हाँ भिन्न का लासा निकालते हैं। तो भिन्न का लासा निकालने के लिए हमें अंश का निकालना होगा लासा। अंश में कौन कौन सी संख्या है, तीन, पाँच और एक। ठीक है, तो तीन, पाँच और एक का हमें क्या निकालना है, लासा।
तीन, पाँच और एक का लासा क्या निकलेगा? तीनों अभाज्य संख्याएं हैं, तो सीधी सी बात है, इनका जब भी अभाज्य संख्याओं का लासा निकालना हो तो क्या करते हैं, सारी संख्याओं का आपस में गुणा करना होता है। कुछ कॉमन तो मिलता नहीं है वहाँ पे, तो सबका ही आपस में गुणा कर दीजिए। तो तीन का पाँच में, पाँच का एक में, तो क्या पंद्रह आपका लासा निकल आएगा। ठीक है, नीचे क्या दिए गए हैं हर में, सात, चौदह और क्या है अट्ठाईस। इनका क्या निकालना पड़ेगा हमें, मासा। तो सात, चौदह और अट्ठाईस अगर आप देखें ध्यान से तो ये दिख रहे हैं हमें उसके गुणज, सात के गुणज हैं ये। ठीक है, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस हटा दिया और अट्ठाईस है सात चौक अट्ठाईस। ठीक है, तो सात के गुणज है यानी इनका मासा क्या निकलेगा, सात ही इनका मासा निकलेगा। ठीक है, और अगर आपको भाग विधि से देखना है तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले सात को अट्ठा सात का डिवाइड दे दीजिए अट्ठाईस में, तो सात चौक अट्ठाईस यानी कि सात निकल आया यहाँ पे। अब इस सात से हम चेक कर लेंगे कि जो सात है वो चौदह को पूरा पूरा विभाजित कर रहा है कि नहीं। अगर कर रहा है तो आपका यही मासा हो जाएगा। ठीक है, तो सात मासा निकल आया। अब भिन्न का लासा और मास, भिन्न का जो लासा है वो क्या निकलेगा, अंश का लासा हमने क्या निकाला पंद्रह, तो यहाँ पे हम पंद्रह रख देंगे। और मासा क्या निकाला हमने सात, तो सात इसके अपॉन में। ठीक है, तो भिन्न का लासा क्या निकला पंद्रह बटे सात। ठीक है, ये भिन्न का लासा हो जाएगा। अब हम भिन्न का मासा देखते हैं। तो भिन्न का मासा निकालने के लिए क्या करना है, हमें अंश का मासा निकालना है। अंश मेरा क्या है तीन, पाँच और एक। जब भी अभाज्य संख्याएं होती हैं और उनका मासा निकालना होता है तो वहाँ पर आपका मासा सदैव एक आता है। ठीक है, अब हमें हर का क्या निकालना है, हर का हमें निकालना है लासा। हर क्या है हमारा सात, चौदह और अट्ठाईस। तो इनका लासा निकालने के लिए सेम वही वाली प्रोसेस करनी है जो गुणनखंड विधि मैंने आपको समझाई थी। तो चलिए उससे मासा इसका लासा निकालते हैं गुणनखंड विधि से। सात, चौदह और अट्ठाईस ऐसे लिख लिया हमने। निकालिए, दो से भाग देंगे, सात में जाएगा नहीं, चौदह में चला जाएगा, दो सत्ते चौदह और यहाँ पे दो एकम दो और दो चौके आठ। ठीक है, फिर दो से चला जाएगा, सात में तो सात जाएगा नहीं, फिर सात में नहीं जाएगा, दो सत्ते चौदह। ठीक है, अब यहाँ पे सात से चला जाएगा, सात एकम सात, सात एकम सात और सात एकम सात। ठीक है, तो लासा क्या निकलेगा हमारा दो दूनी चार सत्ते अट्ठाईस। क्या निकला हमारा लासा यहाँ पे अट्ठाईस निकल के आ गया। ठीक है, और मासा एक निकला था, तो इस भिन्न का मासा क्या हो जाएगा, अंश का मासा एक बटे अट्ठाईस। ठीक है, ये आपका भिन्न का मासा निकल आएगा। ठीक है, ये आपका मासा हो जाएगा। और लासा वहाँ भिन्न का लासा क्या निकला था, अंश का लासा निकला था पंद्रह और जो मासा निकला था वो था सात, ठीक है। तो भिन्न का लासा यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह बटे सात और भिन्न का मासा हो जाएगा यहाँ पर एक बटे अट्ठाईस, ठीक है। नेक्स्ट जो फॉर्मूला है इसको ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई बार। इसका फॉर्मूला ये है कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है लासा गुणा मासा के, ठीक है। करते क्या है क्वेश्चन में, लासा या मासा दे दिया जाता है आपको और वहाँ पर आपको पहली संख्या दे दी जाएगी या दूसरी संख्या दे दी जाएगी, तो उनमें से कोई एक संख्या पूछते हैं, ठीक है। जैसे क्वेश्चन है दो संख्याओं का मासा छः है और लासा छत्तीस है, तो उनमें से एक संख्या बारह हो तो दूसरी हमें याद करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, मासा कितना है छः, लासा कितना है छत्तीस, पहली संख्या कितनी है बारह, तो इसी फॉर्मूले को लगाएंगे दोनों संख्याओं का गुणनफल। पहली संख्या तो हमें दी गई है बारह, दूसरी संख्या पता नहीं है तो हम यहाँ पर केवल संख्या लिख देते हैं, बराबर लासा क्या है हमारा छत्तीस और मासा क्या है हमारा छः, ठीक है। इस बारह को पक्षांतर करेंगे तो बटे में चला जाएगा, तो यहाँ पर संख्या बराबर छत्तीस गुणा छः बटे बारह, ठीक है। बारह से छत्तीस कट जाएगा, बारह तिया छत्तीस, ठीक है। और छः और तीन का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो छः तिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का मासा सत्ताईस दिया है, लासा दिया है बीस उन्यासी और इनका जो संख्या है एक एक सौ नवासी दी गई है, दूसरी संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, संख्याओं का गुणनफल बराबर लासा गुणा मासा होता है, तो वही फॉर्मूला लगाना है। एक संख्या क्या है वन एटी नाइन, दूसरी संख्या पता नहीं है, इक्वल जो लासा है आपका ट्वेंटी सेवेंटी नाइन और जो मासा है वो कितना है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब ये वन एटी नाइन इसके अपॉन में चला जाएगा तो यहाँ पर संख्या क्या निकल के आएगी, गुणा में होता है तो पक्षांतर होके भाग में चली जाती है ना, तो twenty seventy nine multiply twenty seven upon one eighty nine. अब अगर आप वन एटी नाइन को देखें तो ये नौ से कटने वाली संख्या है, नौ से जो कटती है उनका क्या होता है कि अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। तो काट के देखिए ये नौ और एक दस और आठ अठारह, तो कट रही है ये नौ से काटिए, नौ दूनी अठारह, नौ एकम नौ, और ऊपर वाली कट जाएगी नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। और अब फिर से इस तीन से इक्कीस को काट दीजिए, तीन सत्ते इक्कीस। अब इस सात से हम बीस उन्यासी को काट देंगे, देखिए तो सात दूनी चौदह, ठीक है, और वहाँ से छः बचेगा सड़सठ बन जाएगा। तो सात निम तिरसठ, तिरसठ वहाँ से जब माइनस करेंगे तो चार बचेगा और सात सत्ते उनचास, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर निकल के आएगा टू नाइन सेवन, ठीक है। अगर भाग देने में ऐसे परेशानी हुई है तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे करके भाग दे दीजिए। इसके अंदर लिख दीजिए ट्वेंटी सेवेंटी नाइन, ठीक है। तो सबसे पहले क्या दो बार भाग जा रहा है ना, सात दूनी चौदह, तो इसके नीचे चौदह लिखा, माइनस किया, छः बचेगा, सात को नीचे लिया, सड़सठ बन गया। तो कितनी बार, नौ बार जाएगा, सात निम तिरसठ, नौ बार ग्यारह सिक्सटी थ्री बन जाएगा यहाँ पे, और सात में से तीन जाएगा तो चार बचेगा। अब यहाँ का जो नौ है वो नीचे ले लेंगे, सात सत्ते उनचास, ठीक है, और जीरो बचेगा। तो यहाँ पर जो आपकी संख्या निकल के आएगी वो दो सौ सत्तानवे निकल के आएगी। ये वाला जो फॉर्मूला है और इस पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चन है वो आपके सारे इंपॉर्टेंट हैं। आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम ल.स. और म.स. पर आधारित थ्योरी वाले क्वेश्चन करेंगे, जिसमें ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं कि चालीस सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर, अस्सी सेंटीमीटर माप का कोई कपड़ा है तो उसे कौन सा पैमाना माप सकता है पूरी तरीके से। इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो जो आपके एग्ज़ाम में पूछे गए हैं तो वही मैं करवाऊँगी सारे अगली क्लास में। Thanks for watching and please subscribe my channel. Bye bye, take care.